हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामीका, मेरी कीचिन में आप सभी का स्वागत है आज भी मकर शुक्रांते एस पेसर तिल गुड की तिल कुट लेकर आए हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है और ये ठंडी के सीजन में तो वैसे भी फायदे मन्द है तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप लाश्ट तक देखिए और ज़रो ठ्राय के जिएगा तो चलिए हम मकर शक्रांते एस पेसर तिल कुट बनाना शुरू करते हैं तिल कुट बनाने के लिए हमने जो इंग्रिदेश दिया है वो है 200 ग्राम शफेद तिल जिसे हमने साफ कर लिया है देर्शो ग्राम गूर को हमने छोटी छोटी टुक्रे में तोड लिया है और हम एक चमच घी यूज करेंगे तो अब हम गैस के तरफ चलते हैं गैस पे हम एक कडाही रखें हैं अब हम गैस को आम कर लेंगे और कडाही को अच्छे से गरम होने देंगे कडाही गरम हो चुका है अब हम उसमें तील को डाल देंगे और इसे मेडियम फ्लेम पे 4-5 मिनट तक हम सेंख लेंगे याने कि इसमें से एक चटकने की आवाज आने लगेगी तब हम इसे निकालेंगे तील को हमने medium flame पे 4 मिनट तक भूना है तील से एक चटकने की आवाज आ रही है थोड़ा सा color भी change हो गया है तो हमें जादा नहीं भूनना है इस stage पे हमें gas को बंद कर देना है अब हम इसे एक दुसरे plate में निकाल लेंगे इसके क्या होगा ये जल्दी ठंड़ा हो जाएगा तो हम इसे दुसरे plate में निकाल लेंगे और इसी कडाही में हम चाचनी बनाएंगे तो हम इसमें एक चमच घी डालेंगे और थोड़ा सा घी हम बचा लेंगे घी मिल्क हो चुका है अब हम इसमें गुर को डाल देंगे तो यहां पे हमने गुर को छोटा छोटा तोड़ लिया है इससे क्या होता है सब गुर एक साथ में पिखलता है अगर गुर बढ़ा रहेगा तो चाचनी बढ़ाबर तयार नहीं होती है तो हम इसे एकदम लोग फ्लेम पे तीन से चार मिनट में पिखला लेंगे तो गुर अपना पिखलना चालू कर दिया है जो बड़ा साइज वाला गुर है उसे हम इस पेचुला से दबा दबा के तोड लेंगे तो ऐसे यह बहुत ही जल्दी मेर्ट हो जाता है श्लो फ्लेम पे हमने तीन मिनट तक गुर को पिखलाया तो आप भ्यान से देखिए गुर के जो टुकरे हैं वो शारे मेल्ट हो गए हैं अब हम गैस का फ्लेम मेडियम कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे फिर हम चार्षनी चेक करेंगे हमें कंटन्यू चलाते रहना है मेल्ट होने के बाद गुर पेंदी में लगने का चांस रहता है तो हम चलाते हुए चार्षनी तयार करेंगे मेल्ट होने के बाद हमने गुर को तीन मिनट तक ही पकाया है तो आप ध्यान से देखिए ये कितना जाग बन गया है चांसनी का कलर चेंज हो गया है और ऐसे हम कड़के देखिएंगे कड़ाही से गुर अपना अलग होनी लगा है अब हम चांसनी को चेक करेंगे तो हम एक कटोड़ी में पानी लेंगे और इस पेचुला से इसमें हम थोड़ाशा ड्रॉप डालेंगे तो अब ध्यान से देखिए ये अपना ड्रॉप जो है बिल्कुल जम के उपड़ आ गया तो ये चांसनी अपनी तैयार हो चुकी है अब हम इस एस पे भूना हुआ तिल डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हम आउफ कर लेंगे तील को हम अच्छे से चांसनी के साथ मिक्स करेंगे तो ध्यान से देखिए जितना हमने गूर का चांसनी बनाया था उसमें तील अच्छे से मिक्स हो चुका है इसमें इलाइसी पॉडर ड्राय फ्रूट्स डाला जाता है लेकिन हमें नेचुरल गुड का ही फ्लेवर वसंद है तो मैं यहां पे नहीं डाल रही है अब हम क्या करेंगे एक कटोरी लेंगे और इसे घी से ग्रीस करेंगे तो ऐसे हम कटोरी को ग्रीस कर लेंगे एक कटोरी में डालते जाएंगे और इसे फिर हम बेलन से उसको तिलकुट का सेप देंगे और हम एक बेलन लेंगे इसके पिछे वाले हिसे को भी घी से ग्रीस कर लेंगे और इससे हम अपनी चिक्की को ऐसे उट देंगे अब हम इसे ठंधा होने के लिए छोड देंगे और दुसरी कटोरी हम ऐसे हैं ग्रीस कर लेंगे तासनी में तील डालने के बाद ये प्रोस्टेस हमें बहुत ही जल्दी जल्दी करना है नहीं तो गूर के जमने के बाद हम करेंगे तो गूर जम जाता है तो करना मुश्किल हो जाता है हमने दुसरी कटोडी में भी तिलगुड ले लिया है अब हम इसके भी तिलकुट बनाएंगे इसी तरह हम थोड़ा थोड़ा तिलगुड लेंगे और बेलन से इसे तिलकुट का सेप दे देंगे ये बहुत ही आसानी से बन जाता है तो हमें इसे बेलन से ऐसे कटोडी में एक सेट देना है अब हम इसे निकालेंगे तो इसे हम प्लेट में उलट देंगे ये आसानी से निकल जाता है तो आप ध्यान से देखिए कितनी बढ़ियां अपनी तिलकुट तयार हुई है अब हम दुसरी कटोरी को भी ऐसे ही करेंगे बेलन की मदद से और उसे ऐसे कटोरी का सेफ देंगे हमने तिलकुट का सेफ दे दिया अब इसे हम कटोरी से निकाल लेंगे तो आप ध्यान से देखिए कितनी अच्छी तिलकुट तयार हुई है नहीं ऐसे ही हम और ही कटोडी का तयार करेंगे तो अब ध्यान से देखिए तिलकुट से तिलकुट बनकर तयार है इसे आप बड़ी आसानी से बना शक्ते हैं और एक खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है तो अगर आज की मेरी रेश भी आपको पसंता है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यवाद